Welcome to Pure Cooking. इस वीडियो में मैं hyderabadi tamatar के तले हुए मटन की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। तो अगर आप ऐसा मटन बनाना चाहते हैं जिसमें तले हुए मटन में थोड़ा सा मसाला एक्स्ट्रा हो तो ये रेसिपी आपके लिए है। टमाटरों के tangy टेस्ट के साथ में तला हुआ मटन बहुत ही मज़ेदार बनता है, तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। सबसे पहले हम मटन को मैरिनेट करेंगे। तो इसके लिए मैंने लिया है 400 ग्राम मटन, इसको अच्छे से धो के ड्राई कर लिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे Ginger garlic paste 2 teaspoon, हल्दी पाउडर हाफ टी स्पून, टेस्ट के हिसाब से नमक और 2 टीस्पून Red chilli powder. मैंने बोनलेस मटन लिया है तो ये बिना कुकर के ही मैरिनेट करने की वजह से गल जाएगा। अगर आपका गोश्त मटन बोन वाला है या फिर आपके पास में टाइम नहीं है तो आप सेम रेसिपी कुकर में बना सकते हैं। हमने सारे मसाले अपने मटन पे मैंने मिक्स कर दिए हैं मटन में। अब हम इसको 2 से 3 घंटे के लिए मैरिनेट होने के लिए रख देंगे। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Pure Cooking को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे ही डेली यूज़फुल रेसिपीज़ लाते रहती हूँ। अब 3 घंटे होने के बाद में मैंने पैन में ऑयल गरम किया है हाफ कप, और अब हम इसमें ऐड करेंगे मैरिनेटेड मटन और स्टोव की फ्लेम लो टू मीडियम कर दें और मीडियम फ्लेम पे हमने इसको फ्राई करना है। बस 2 से 3 मिनट के लिए फ्राई कर लें। इससे क्या होगा कि जो सारे मटन के जूसेस हैं वो मटन में सील हो जाएंगे और मटन बहुत ही जूसी और टेंडर बनेगा। अब हम इसमें ऐड करेंगे 1 कप पानी और पानी डालने के बाद में हम इसको ढककर पका लेंगे ताकि मटन जो है बहुत ही सॉफ्ट हो जाए, गल जाए। और अब देखिए थोड़ी देर के बाद में मैंने खोल कर देखा है तो सारा पानी खुश्क हो गया है और मटन जो है वो अच्छे से टेंडर हो गया है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे टमाटर। तो यहाँ पर मेरे पास छोटे साइज़ के टमाटर थे तो मैंने 3 कटे हुए टमाटर यूज़ किए हैं छोटे साइज़ के। अगर आपके टमाटर बड़े साइज़ के हों तो आप 2 यूज़ करें। और इसको बिल्कुल बारीक कर लिया है मैंने ताकि ये अच्छे से मटन में गल जाए। इसमें पानी नहीं ऐड करना है क्योंकि मटन क्योंकि टमाटर में उनका पानी खुद होता है, तो वो ढक देंगे आप तो खुद ही टमाटर सॉफ्ट हो जाएंगे। तो ढकते हैं इसको बस 2 से 3 मिनट के लिए। और अब हम इसको ढक्कन खो तो देखिए टमाटर जो है वो सॉफ्ट हो गए हैं। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और भून लेंगे टमाटरों को ताकि इसका एकदम बिल्कुल पेस्ट सा हो जाए। तो ये गोश्त जो है जैसे मैंने कहा पहले ही, ये ड्राई नहीं बनता बल्कि मसाला मसाला होता है इसमें। ये टमाटरों की वजह से थोड़ा सा आपको थिक सी gravy तैयार हो जाएगी। अब देखिए सारा मसाला हम इसमें मिक्स करेंगे और टमाटरों के कंप्लीट पकने तक इसको मैंने पका लिया था। अब देखिए ऑयल भी रिलीज़ होने लगा है, तो अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़े से Curry लीफ और 3 Green chillies अच्छे से कट करके। अब इसको मिक्स कर दें और इसको भूनते जाएंगे। बस 2 से 3 मिनट में ही ये जो सारा मसाला है वो मटन पे स्टिक हो जाएगा। तो उस स्टेज तक हमने इसको भून लेना है।
अब देखिए लास्ट में हम इसमें पिसा हुआ hyderabadi Garam masala powder डालेंगे क्वार्टर टी स्पून। ये गरम मसाले की रेसिपी ऑलरेडी मेरे चैनल पे अपलोडेड है, मैं लिंक शेयर कर दूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो आप वहां से चेक कर सकते हैं। अब ये सारे मसाले को अच्छे से मिक्स कर लें। अब देखिए सारा मसाला जो है वो मटन पर स्टिक हो रहा है। थोड़ा सा हम इसको और भूनेंगे। हैदराबाद में कई तरीके से मटन को फ्राई किया जाता है, जैसे हरा मसाला का tala hua gosht, काली मिर्ची का tala hua gosht, हरी मिर्ची का tala hua gosht और दही का tala hua gosht. ये सारी रेसिपीज़ मेरे चैनल पे अपलोडेड है, मैं लिंक शेयर कर दूंगी, तो आप वहां से चेक कर सकते हैं। अब देखिए सारा मसाला जो है वो मटन पे अच्छे से स्टिक हो गया है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे कटा हुआ कोतमीर और अब हम स्टोव की फ्लेम बंद कर देंगे और इसको सर्व कर देंगे। तो बहुत ही मज़ेदार tamatar ka tala hua mutton बनकर तैयार होता है। जैसे मैंने कहा ये बिल्कुल बहुत ज़्यादा ड्राई नहीं होता, बल्कि थोड़ा सा खुश्क सा मसाला तैयार होता है मटन के साथ साथ में। तो चलिए अब हम इसको सर्व कर देंगे। तो बहुत ही मज़ेदार tamatar ka tala hua mutton बनकर तैयार है। रेसिपी अच्छी लगी तो इस वीडियो को ज़रूर एक लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने ऐसे फैमिली और फ्रेंड्स से जिनको tala hua mutton की रेसिपी पसंद है, और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल Pure Cooking को ऐसे ही यूज़फुल वीडियोस के लिए। Thanks for watching.